क्या हुआ अंशिका, तुम्हारी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही।
हाँ, वो मैं अभी हॉस्पिटल से अबॉर्शन करवा कर आई हूँ, इसलिए थोड़ी कमजोरी फील हो रही है।
तुम पागल हो क्या? तुम हमारा बच्चा गिरवा कर आई हो। जब से हमारी शादी हुई है तब से मैं इस खुशखबरी का इंतजार कर रहा था और आज तुमने उसे अबॉर्ट करवा दिया।
लीगल तौर पर यह बच्चा मेरा है, इसलिए मेरी मर्जी मैं इसे रखूं या गिराऊं। वैसे भी बॉडी मेरी खराब होगी तो इससे तुम्हें क्या फर्क पड़ता है। उनकी ये बात उनकी नौकरानी सुनीता सुन लेती है। एक मैं अभागिन हूँ जो बच्चे के लिए कितनी मन्नतें मांग रही हूँ, और एक मेम साहब है जो अपना बच्चा गिरा कर आ गई। हे भोलेनाथ, न जाने तू कब मेरी झोली भरेगा। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक रोज अंशिका की सास रमोला मिठाई लेकर आती है और उससे कहती है, ले बहू, ये देसी घी के मोतीचूर लड्डू खा ले, पड़ोस की कमला देकर गई है, ना जाने मेरे नसीब में कब दादी बनने का सुख होगा। ओफो, अब आप भी शुरू मत हो जाइए। मैंने आपसे कितनी बार कहा है कि मुझे ये बच्चा बच्चा नहीं चाहिए। मुझे आपके जैसे गुब्बारे की तरह थोड़ी ना फूलना है। 55 की होकर 60 की लगती हो आप। मुझे जिम जाने में देर हो रही है, आप खाइए ये लड्डू। समय बीतता है। एक रोज ऐसे ही अंशिका जिम में एक्सरसाइज कर रही थी कि वो अचानक बेहोश हो जाती है। उसके घर वालों को इन्फॉर्म किया जाता है। वो उसे अस्पताल लेकर चले जाते हैं, जहां डॉक्टर उनसे कहता है,
मुबारक हो, आपकी वाइफ मां बनने वाली है।
नहीं, मुझे ये बच्चा नहीं चाहिए, मुझे आज ही अबॉर्शन करवाना है।
अंशिका, इस बार तुमने बच्चा गिरवाने की सोची भी तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा, समझी?
अब इस डर से अंशिका अबॉर्शन नहीं करवाती। उधर भोलेनाथ की कृपा से सुनीता की गोद भी भर जाती है और वो भी गर्भवती हो जाती है। अब जहां गर्भावस्था की हालत में भी सुनीता सारा दिन काम करती, तो वहीं अंशिका बिस्तर पर पड़े पड़े आराम करती रहती। एक दिन उसकी सास उससे कहती है, अंशिका बहू, तुम सारा दिन बिस्तर पर पड़ी रहती हो, ऐसे में ज्यादा आराम करना भी ठीक नहीं, कम से कम थोड़ा टहल ही लिया करो। प्रेग्नेंट मैं हूं माँ जी, तो आप मुझे ये सब ज्ञान मत दीजिए और अब जाइए यहाँ से। ऐसे ही 9 महीने बीत जाते हैं और दोनों की डिलीवरी का दिन आ जाता है। जहां सुनीता नॉर्मल डिलीवरी से सरकारी अस्पताल में बच्चे को जन्म देती है, तो वहीं अंशिका की डिलीवरी C-सेक्शन से होती है। कुछ दिन बाद वो घर आ जाती है। एक रोज, अरे मेरा बच्चा क्यों इतना रो रहा है, आजा मैं तुझे दूध पिलाऊं।
सुनीता, मुन्ने को दूध पिला पिलाकर तुम कितना कमजोर हो गई हो। मैं मुन्ना के लिए बाहर का दूध ले आता हूं।
नहीं नहीं, माँ के रहते हुए वो बाहर का दूध क्यों पिएगा, और वैसे भी माँ का दूध बच्चे के लिए बहुत लाभकारी होता है। उधर दूसरी तरफ अंशिका का बेटा रो रहा होता है, लेकिन फिर भी वो उसे दूध नहीं पिलाती। क्या मुसीबत है, तब से ढोल की तरह बजे ही जा रहा है, बजे ही जा रहा है। इसकी आवाज सुन सुनकर तो मेरा सिर दर्द हो गया। चुप हो जा अब, और कितना रोएगा।
अंशिका, उसे भूख लगी है, उसे दूध पिलाने के बजाय उसे डांट रही हो।
तुम्हारी वजह से मेरा फिगर खराब हो गया और तुम चाहते हो इसे दूध पिलाकर मैं अपना बचा कुचा फिगर भी खराब कर लूं। तुम ही संभालो इसे।
कुछ दिन बाद सुनीता काम पर वापस लौट आती है। सुनीता उनके घर का सारा काम अपने बच्चे को पीठ पर बांध कर ही करती, फिर थकी हारी घर आकर खाना बनाती, उसके बाद अपने बच्चे की मालिश करने बैठ जाती। तो वहीं अंशिका तो बस जिम और अपनी फिटनेस पर ही ध्यान देती और बच्चे की मालिश नहीं कर पाती, जिस कारण दिन पर दिन उसके मुन्ने का विकास ठीक से नहीं हो पाता, जिस वजह से निशांत उसे लेकर डॉक्टर के पास जाता है।
देखिए, बच्चे की मालिश बहुत जरूरी है, अगर इसकी मालिश नहीं हुई तो हो सकता है कि अपाहिज हो जाए।
ये सुनते ही निशांत घबरा जाता है। शाम को जब मुन्ना रो रहा होता है तो अंशिका जिम से आती है और चिल्लाते हुए कहती है, ओफो, इस बच्चे ने तो मेरा दिमाग खराब कर दिया है, जब देखो चिल्लाता रहता है। काश कि तू गूंगा पैदा होता, कभी कभी तो मेरा मन करता है कि तेरा गला ही दबा दूं। ये सुनकर निशांत उसे जोर से थप्पड़ मार देता है और उससे कहता है,
अरे कैसी माँ है तू, तू माँ नहीं डायन है। कोई भला अपने बच्चे के लिए ऐसा कह सकता है? आज तेरे कारण मेरा बच्चा अपाहिज होने वाला है।
अपने पति की बात सुनकर अंशिका को अपनी गलती का एहसास होता है और वो निशांत से माफी मांगती है। मुझे माफ कर दो निशांत, मुझसे गलती हो गई, मैं अपने ही बच्चे के अपाहिज होने का कारण बनने वाली हूँ। मेम साहब, अभी भी देर नहीं हुई है, बच्चे को अपना दूध पिलाकर और उसकी मालिश करके आप उसे ठीक कर सकती हैं और इसमें मैं आपकी मदद करूंगी। उस दिन के बाद से अंशिका अपने बच्चे का पूरी तरह ध्यान रखती है और उसे समय समय पर अपना दूध पिलाती है, साथ ही सुनीता की मदद से उसकी मालिश भी करती है। कुछ ही दिनों में उसका बच्चा भी पूरी तरह से ठीक हो जाता है। अब अंशिका के अंदर भी ममता जाग जाती है और वो अपने बच्चे को बहुत प्यार करती है। शारदा एक कोठी में काम करती थी। कोठी की मालकिन नंदिनी बहुत ही अकड़ू थी। उसे अपने पैसे पर बहुत घमंड था। नंदिनी अपने घर के किसी भी नौकर से कभी भी ढंग से बात नहीं करती थी। नंदिनी की बेटी स्वाति 5th class में थी। उधर शारदा की बेटी शालू भी 5th class में थी। कभी कभी शालू के स्कूल की छुट्टी होती थी तो वो शारदा के साथ काम पर आ जाती थी। शालू, तू यहाँ बैठकर पढ़ाई कर, तब तक मैं मालकिन के घर के सारे काम निपटा लेती हूँ। ठीक है मम्मी। क्या हुआ शारदा, आज तू फिर शालू को अपने साथ ले आई? वो भाभी जी इसके पापा गांव गए हुए हैं, घर पर बिल्कुल अकेली किसके पास छोड़ती, इसलिए साथ ले आई। ये तंग नहीं करेगी, वैसे भी इसकी परीक्षाएं शुरू हो गई हैं तो पढ़ाई कर रही है। पढ़ लिख कर कौन सा इसने कलेक्टर बनना है, तुम्हारे में तो वैसे भी 5वीं छठी पढ़कर शादी कर देते हैं। नहीं आंटी, मैं पढ़ लिख कर बहुत बड़ी इंजीनियर बनूंगी। मैंने मम्मी पापा को बोला है कि मुझे खूब पढ़ाई करनी है। बेटा, तुम्हारी माँ गरीब है, वो तुम्हें इंजीनियर नहीं बना सकती। ये सब सपने देखना छोड़ दो। और वैसे भी तुम लोग इंग्लिश मीडियम में तो पढ़ते नहीं हो, मामूली छोटे से स्कूल में पढ़ते हो, वो भी हिंदी मीडियम, तो उसके बलबूते तो तुम इंजीनियर बन ही नहीं सकती। शारदा, बच्चों को वही सपने दिखाया करो जिन्हें तुम पूरा कर सकते हो। बेकार में ही तुम शालू के दिमाग में बड़ी इंजीनियर बनने का सपना सजा रही हो, जबकि तुम जानती हो कि तुम एक गरीब माँ हो। शालू का मन उदास हो गया। जब वो शारदा के साथ घर जा रही थी तब उसने उससे पूछा, मम्मी, गरीब क्या होता है? और आंटी हमें गरीब क्यों कहती हैं? क्या गरीब इंजीनियर नहीं बन सकते मम्मी? क्या मैं बेकार ही सोच रही हूँ कि मैं इंजीनियर बनूंगी? इतना मत सोच बेटा, अगर तेरी किस्मत में इंजीनियर बनना लिखा है तो तू जरूर बनेगी। पर इतना याद रखना शालू बेटा, किसी के भी कहने से अपने लक्ष्य को मत छोड़ना। अगर तुमने मन में ठान लिया है कि तुम इंजीनियर बनोगी तो तुम जरूर बनोगी। अच्छा चल, मैं तुझे हलवाई की दुकान से लड्डू खरीद कर देती हूँ, तुझे लड्डू अच्छे लगते हैं ना? ठीक है मम्मी, आप मुझे एक नहीं दो लड्डू लेकर देना। शारदा शालू को इस तरह से समझाती है कि उसके दिल में कोई बात न रह जाए और वो अपने जीवन के लक्ष्य पर ही नजर रखे। एक दिन शारदा जब काम पर पहुंची तो उसने देखा कि नंदिनी अपने मोबाइल फोन पर बातों में लगी हुई है, वहीं स्वाति अपने कमरे में मोबाइल पर गेम खेल रही है। तभी नंदिनी स्वाति को ड्राइंग रूम से आवाज लगाती है, स्वाति कितनी देर और गेम खेलोगी? चलो पढ़ लो, पता है ना तुम्हारे कल से एग्जाम शुरू हैं। मॉम बस थोड़ी देर और खेलने दो ना, अभी मैं बहुत बढ़िया गेम खेल रही हूँ, मैं पढ़ लूंगी मॉम, मुझे सब कुछ आता है। स्वाति बिटिया, कमरे में झाड़ू लगा लूं? नहीं आंटी, अभी मैं गेम खेल रही हूँ, आज मेरी छुट्टी है स्कूल की, अभी आप रहने दो, थोड़ी देर बाद लगा लेना। स्वाति बिटिया, बुरा ना मानो तो एक बात कहूँ, बच्चों का इतनी देर मोबाइल फोन चलाना अच्छी बात नहीं है। आपकी परीक्षाएं भी तो कल से शुरू होने वाली है, आपकी मम्मी बता रही है। शारदा भी स्वाति को बड़े होने के नाते समझाई रही थी कि अचानक नंदिनी ने आकर सारी बातें सुन ली। शारदा, ये क्या तमीज है मेरी बेटी से बात करने की? तुम्हें यह हक किसने दिया? अपनी हद में रहो तुम, एक नौकरानी हो समझी? और मेरी बिटिया तुम्हारी बेटी की तरह नहीं है जो थोड़ी बहुत पढ़ाई कर ले। इंग्लिश मीडियम में पढ़ती है मेरी बेटी और अच्छे नंबर से ही पास होगी। जाओ यहाँ से, और आज के बाद इस तरह से मेरी बेटी से बात करने की कोई जरूरत नहीं है। भला मैंने तुम्हें काम पर रख लिया, तुम तो घर में ही घुसने की कोशिश कर रही हो। माफ करना नंदिनी भाभी, मैंने तो इसलिए बिटिया को बोला कि उनकी परीक्षाएं हैं तो पढ़ ले। ठीक है ठीक है, मेरा दिमाग खराब मत करो, जाओ यहाँ से, बाहर की सफाई करो। और स्वाति, मैं थोड़ी देर में मार्केट जा रही हूँ, तुम मेरे पीछे से पढ़ाई कर लेना। नंदिनी की यही आदत थी कि वो अपनी बेटी स्वाति पर ध्यान नहीं देती थी और इससे स्वाति की पढ़ाई पर असर होने लगा। फिर एक दिन, मम्मी मैंने कहा तो मुझे नहीं पता था कि मेरा मैथ्स का एग्जाम है, मैं भूल गई मम्मी। अब कैसे होगा, तुम्हारे पापा भी घर पर नहीं है, ट्यूशन में तुम ध्यान नहीं लगाती हो, इतने सारे कोर्स को 2 दिन में कैसे पूरा करोगी? मैं भी तुम्हें बिल्कुल नहीं पढ़ा पा रही हूँ, कितना ही पढ़ा लूंगी। सैटरडे संडे का ऑफ था, इसलिए शारदा के साथ शालू भी आई हुई थी। शालू के एग्जाम खत्म हो चुके थे। शालू नंदिनी के पास आई और बोली, आंटी अगर आप कहो तो मैं स्वाति की हेल्प कर सकती हूँ, मेरे एग्जाम खत्म हो चुके हैं, मैं स्वाति को मैथ्स पढ़ा दूंगी। तुम कैसे पढ़ाओगी शालू, तुम हिंदी मीडियम की लड़की हो, तुम्हारे स्कूल में उनके बड़े स्कूल के जैसी पढ़ाई नहीं होती है। आंटी मैथ्स के फॉर्मूले तो सब जगह एक ही होते हैं, हमारे स्कूल में भी स्वाति के स्कूल जैसी ही किताबें हैं, मेरा कोर्स स्वाति के साथ मिलता जुलता है, अगर आप कहो तो मैं स्वाति को पूरी मैथ्स करवा दूंगी। ठीक है, एक बार शुरू करो, मैं देखती हूँ कि तुम इसे कैसे समझाती हो।
मॉम क्या कर रहे हो? शालू मुझे नहीं पढ़ा पाएगी, मेरा तो दिमाग खराब हो रहा है, मैं क्या करूंगी कल एग्जाम में? एक बार पढ़कर देख लो, नहीं समझ आएगा तो करना फिर जैसे पेपर करने, मैं क्या करूं? शालू स्वाति को मैथ्स पढ़ाने लगती है। कुछ ही देर में नंदिनी देखती है कि स्वाति शालू से बहुत अच्छे से मैथ्स समझ रही है। ये देखकर वो हैरान रह जाती है। नंदिनी भाभी चिंता मत करो, शालू मैथ्स में बहुत अच्छी है, इस बार उसके पेपर बहुत अच्छे गए हैं। उसकी टीचर कह रही थी कि वो गणित में बहुत अच्छे नंबर लेकर आई है। हाँ मुझे दिख रहा है, स्वाति शालू से अच्छे से समझ पा रही है। शालू के पास 2 दिन का टाइम था। वो शनिवार और इतवार दोनों दिन स्वाति को खूब मेहनत करवाती है। शालू का दिमाग पढ़ाई में बहुत अच्छा था। उसके बताए गए तरीके से स्वाति मैथ्स को करती है। अगले दिन सोमवार को जब स्वाति पेपर देकर आती है तो वो बहुत खुश थी। मम्मी मेरा मैथ्स का पेपर बहुत अच्छा गया है, आपको पता है शालू ने मुझे एक एक चीज समझाई थी। मेरी ही सोच गलत थी, मैंने हमेशा शारदा को गरीब कहकर उसका कितना अपमान किया, पर आज देखो उसकी बेटी कितनी समझदारी से स्वाति को पढ़ा रही थी। मुझे शारदा से माफी मांगनी होगी। कुछ समय बाद स्वाति का रिजल्ट आ जाता है। स्वाति के मैथ्स में बहुत अच्छे नंबर आए थे। नंदिनी जानती थी कि स्वाति के अच्छे मार्क्स लाने में सबसे बड़ा हाथ शालू का है। शालू बेटा, ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए उपहार है, तुमने स्वाति की बहुत मदद की। ये लो तुम्हारे लिए लैपटॉप, तुम्हें इसकी बहुत जरूरत होती है ना, और तुम्हें इंजीनियर भी बनना है, ये तुम्हारे बहुत काम आएगा। Thank you aunty, thank you so much. Shalu के चेहरे पर जो मुस्कान थी उसका कोई मोल नहीं था। नंदिनी जानती थी कि शालू ने जो स्वाति के लिए किया वो भी काबिले तारीफ था। नंदिनी पैसे वाली थी, वो एक गरीब माँ की बच्ची का भविष्य बनाने में मदद कर सकती थी, एक गरीब की बच्ची का सपना पूरा होने में थोड़ी सहायता कर सकती थी। उसकी इसी सोच ने उस दिन से उसके व्यवहार को बदल दिया। अब कभी भी स्वाति को पढ़ाई में कोई परेशानी होती तो नंदिनी शालू को बुला लेती। नंदिनी ने देखा कि व्यक्ति अमीर या गरीब कुछ नहीं होता, व्यक्ति का चरित्र मायने रखता है। अच्छी संगत में रहने से बच्चे अच्छी सीख ही लेते हैं। स्वाति को बार बार पढ़ने के लिए कहा जाता था, पर आज वो भी शालू के साथ रहने से पढ़ने में अच्छी हो गई।